नमस्कार साथियों, जय भीम। <clears throat> AmbedkarNama के उनहत्तरवें एपिसोड में आप सबका स्वागत है। और यहाँ से आगे कुछ एपिसोड्स तक हम संस्थाओं की बात करेंगे कि डॉक्टर Ambedkar ने संस्थाओं के निर्माण में और उसके संचालन में क्या-क्या भूमिकाएँ निभाईं, जैसे Bahishkrit Hitkarini Sabha, depressed classes institute, independent labour party, people's education society, social centre, schedule caste federation, Buddhist society of India, schedule caste student federation, Samta Sainik Dal, ये तमाम ऐसे संगठन जो उन्होंने बनाए बाद में अपने शुरुआती दिनों से लेकर बाद में, उसका क्या महत्व है ये जानना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। और एक बात मैं यहाँ और स्पष्ट करना चाहता हूँ कि सरकारें आती हैं जाती हैं, व्यक्ति आते हैं जाते हैं, मंत्री बनते हैं जाते हैं, मुख्यमंत्री बनते हैं जाते हैं, लेकिन संस्थानों का रोल ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। एक बार जो संस्थाएँ बनती हैं वो न जाने कितने leaders को प्रोड्यूस करती है, और लीडर का मतलब सिर्फ पॉलिटिकल लीडर नहीं, इंटेलेक्चुअल लीडर भी होता है, सोशल लीडर भी होता है। तो इसलिए जैसे देख लीजिए, मंदिर हैं या मठ हैं, वो जब बनी संस्थाएँ तो उसने कितने सारे चीज़ों को उन्होंने प्रोड्यूस किया। इसलिए हमारे लोगों को संस्थानों के स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, सेंटर्स, इनके इम्पोर्टेंस को समझना पड़ेगा। इसलिए यह कारण नहीं है कि बाबा साहब ने दर्जनों संस्थाएँ बनाई और सारा डिटेल्स मैं एक एक करके बताऊंगा। और <clears throat> सबसे पहले इस सिलसिले में, इस कड़ी में सबसे पहले मैं बात करूंगा Bahiskrit Hitkarini Sabha की। और इसको जानने के लिए डिटेल्स में विस्तार से जानने के लिए आप देखिए इंग्लिश वॉल्यूम जो है उसके सत्रह पार्ट टू और seventeen part two page number three ninety five to four zero six और पेज नंबर 540 से 545। एक बात और मैं स्पष्ट कर दूं कि History में जो ट्रेनिंग होती है हमारी, कि जब हम कोई किताब पढ़ते हैं तो पहले जो फुटनोट्स रेफरेंस होता है उसको देखते हैं और फिर जाके उस किताब को तलाशते हैं। तो आप भी हम जो बोलते हैं उसको किताब में जाके उसको तलाशिए, देखिए कहीं मैं कोई गलत सूचना तो नहीं दे रहा हूँ, कोई गलत इन्फॉर्मेशन तो नहीं दे रहा हूँ, कोई गलत व्याख्या तो नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि शब्दों के भी अपने मायने होते हैं और शब्दों के कई बार व्याख्याएं बदलती हैं। तो इसलिए जो मैं रेफरेंस इसलिए देता हूँ कि जो साथी आगे पढ़ना चाहें, शोध करना चाहें, वो जाएं और उस किताब में जाकर और पूरे रेफरेंस को तलाशें और देखें कि Ratan Lal सही कह रहा है या नहीं कह रहा है। चलिए, Bahiskrit Hitkarini Sabha 9 मार्च 1924 दामोदरन हॉल बम्बई में एक डिप्रेस क्लास के लोगों की एक महत्वपूर्ण बैठक हुई। और बैठक हुई और उसमें दिन भर चर्चा चली कि हमारे पास एक केंद्रीय संस्थान होना चाहिए जो कि डिप्रेस क्लासेस की, अछूतों की शिकायतों को दूर करने के लिए सरकार के सामने बात रखे। यह अकारण नहीं है कि डॉक्टर Ambedkar ने बाद में गवर्नर जनरल को Bahiskrit Hitkarini Sabha के आधार पर मेमोरेंडम सौंपा था, जो बाद में आप देखेंगे। तो दिन भर मीटिंग हुई, बातचीत हुई। इसके बाद सर्वसम्मति से एक सभा बनाने का निर्णय लिया गया और उसका नाम रखा गया Bahiskrit Hitkarini Sabha. और इनका जो स्लोगन वहाँ डिज़ाइन हुआ, वो स्लोगन था एजुकेट एजिटेट ऑर्गेनाइज। 1924 में पहली बार यह स्लोगन बना और शिक्षित बनो, संघर्ष करो और संगठित रहो, ये नारा 1924 में पहली बार Bahiskrit Hitkarini Sabha में एडॉप्ट किया गया था। तो एक संस्थान बनी। इसके बाद 20 जुलाई 1924 को इसको एक फॉर्मल रजिस्टर्ड रूप दिया गया। इसके अध्यक्ष बनाए गए सर चीमनलाल हरीलाल सीतलवाड़, ये Dalit नहीं थे, इनके अध्यक्ष बनाए गए। इसके बाद श्री नैयर निस्सिम को उपाध्यक्ष बनाया गया। जो गवर्निंग बॉडी बनाई गई उसके मेंबर थे रुस्तम जी जिनवाला, जी के नारीमन, आर पी परांजपे, बी पी चौहान और बी जी खेड़, इनकी गवर्निंग बॉडी बनी। इसके अलावा एक मैनेजमेंट कमेटी बनाई गई है, प्रबंधन प्रबंध समिति, इसके अध्यक्ष बनाए गए डॉक्टर Ambedkar को और उनका सचिव बनाया गया शिव तारकर, जो कि बाद में आप देखेंगे कि Ambedkar के बहुत ही करीबी थे, Ambedkar के निजी सचिव भी रहे शिव तारकर, एस एन शिव तारकर को सचिव बनाया गया और एन टी जाधव को कोषाध्यक्ष बनाया गया। 20 जुलाई 1924 को सोसाइटी एक्ट 1860 1860 के 21वें अधिनियम के तहत इस सोसाइटी का पंजीकरण हुआ। डिटेल्स इसके नियम क्या थे नहीं थे, ये सब पूरा डिटेल्स एक लंबा डिटेल्स है 12-13 पेज का। आप इसके लिए किताब उलट कर देखें, वो डिटेल्स यहाँ मैं चर्चा नहीं करूँगा, लेकिन इनकी गतिविधियाँ क्या थी वो चर्चा मैं आपके सामने ज़रूर रखूँगा। तो डिटेल्स जानने के लिए देखिए पेज नंबर तीन सौ पंचानवे से चार सौ छः, वॉल्यूम सत्रह पार्ट टू, और डिटेल्स आप देख लेंगे। उसके बाद <clears throat> जो एक साल की गतिविधि जो है वो रखा गया है, परिशिष्ट ग्यारह है, अपेंडिक्स ग्यारह, पेज नंबर 540, 543, उसको आप देखिए। तो ये रिपोर्ट को मैं आपके सामने रखूँगा कि उन्होंने साल भर में क्या काम किया। तो उन्नीस सौ छब्बीस अठारह तारीख को महीना इसमें नहीं लिखा हुआ है, लेकिन मैं देखता हूँ आगे कहीं। मीटिंग हुई, मीटिंग का सेंटर था दामोदर दामोदर ठाकर से हॉल, पारेल, बम्बई। इसमें पच्चीस, उन्नीस सौ पच्चीस के कार्य की समीक्षा, एक साल के कार्य की समीक्षा की गई, चौबीस पच्चीस के कार्य की समीक्षा की गई और रिपोर्ट से पता चला कि सभा का कार्य तीन गुना बढ़ गया है। क्या-क्या काम किया उन्होंने रिपोर्ट बताया कि Dalit वर्गों की शिक्षा के विषय में सभा ने माध्यमिक शिक्षा पा, पा रहे हैं Dalit छात्र पंद्रह छात्रों के लिए सोलापुर के निकट एक छात्रावास की व्यवस्था की है। छात्रावास रहने के लिए बिल्कुल मुफ्त है। उसमें जो पूरे संचालन में खर्च आया है दो हज़ार छः सौ सत्तर रुपये के आसपास वो खर्च आया है। अपने पहले वर्ष में सभा ने Dalit वर्ष वर्गों के सांस्कृतिक और आर्थिक उत्थान का कोई विशेष कार्य नहीं किया, फिर भी सभा ने नासिक जिले के गांव के महारों की वतनदारी मामले से संबंधित शिकायतों का निवारण करने में मदद की है। एक साल का जो उनका कलेक्शन और खर्चा था, जो इनकम और एक्सपेंडिचर था, वो था इनकम तीन हज़ार एक सौ सत्तर रुपये के आसपास और एक्सपेंडिचर था दो हज़ार नौ सौ उनचालीस रुपये के आसपास, ये एक्सपेंडिचर था। जो और कार्य के कार्य के बारे में उन्होंने बताया कि सभा ने इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट चौल बाइकुला में Dalit छात्रों के लिए एक लाइब्रेरी और रीडिंग रूम का व्यवस्था किया है, रीडिंग रूम खोला है, वाचनालय खोला है। परेल परेल के निकट Dalit युवाओं के लिए हॉकी क्लब भी स्थापित किया गया है। सोचिए, युवाओं को खेलना जरूरी है, हॉकी क्लब भी स्थापित किया गया है। सभा ने Dalit छात्रों के लिए एक महत्वपूर्ण संगठन बहिष्कृत विद्यार्थी सम्मेलन का आयोजन किया है। इसका उद्देश्य Dalit छात्रों के बीच, डिप्रेस क्लास के छात्रों के बीच भाईचारा के अवधारणा को, सिद्धांत को विकसित करना है। यह जो सम्मेलन विद्यार्थियों का जो संगठन है, यह मराठी नाम की एक मासिक पत्रिका भी निकालती है जिसका नाम है विद्या विलास। कि इसके लेखक जो है वहाँ के उसके छात्र ही हैं, छात्र ही लेख कंट्रीब्यूट करते हैं, छात्र ही एडिट करते हैं। सोचिए कितना महत्वपूर्ण काम है ये, छात्र ही लिखते थे। तो आर्थिक क्षेत्र में सभा ने दल डिप्रेस क्लास के लिए, क्लासेस के लिए तीन कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाया है, उधार समिति स्थापित की है और उम्मीद करती है कि वर्ष 1926 में कार्यक्रम की लागत पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच पहुंच जाएगी। तो ये इन्होंने रिपोर्ट दिया। उसके बाद दो और बातें रखी गई प्रस्ताव में। पहला कि Bahiskrit Hitkarini Sabha एक Dalit वर्गों के लिए एक केंद्रीय संगठन है, इसलिए सरकार Dalit वर्गों के बारे में कोई फैसला लेती है या कोई प्रोग्राम बनाती है तो इससे जो है उनको परामर्श सहायता लेनी चाहिए। दूसरा, महामहिम को इस सभा का ऑनररी पैटर्न बनाए, बनाकर उनको सम्मानित किया जाना चाहिए। ये दो मांगे सरकार को भेजी गई। इसके बाद 27 जुलाई 1926 सीआईडी ने एक डिटेल्स इनसे मांगा कि अपने संगठन के बारे में डिटेल्स चाहिए। पांच तरह के डिटेल्स मांगे गए। पहला, क्या सभा का गठन निर्धारित कर दिया गया है? यदि ऐसा है तो उसकी एक कॉपी भेजी जाए। दूसरा, इसके ऑफिस बेरर Dalit वर्ग से कितने हैं? तीसरा, जो सब्सक्रिप्शन और मेंबरशिप क्या है? चौथा, जो पुस्तकालय है उसका अवलोकन करके उसको पूरा एग्जामिन करके बताएं कि उसमें किस तरह की किताबें हैं, किस, कितने मात्रा में हैं और किस सीमा तक डिप्रेस क्लास के लोगों के द्वारा इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके बारे में रिपोर्ट दीजिए और फिर ये बताइए कि क्या सभी या सभी लोगों के लिए खुला है या सिर्फ डिप्रेस क्लास के लिए खुला है। पांचवा, उन्होंने पूछा कि सभा ने क्या इस करंट ईयर में, चालू वर्ष में कोई अपना कार्यक्रम किया है। इस पे सभा ने एक रिप्लाई दिया। उन्होंने कहा, एक तो पहला कि उसकी मेमोरेंडम की कॉपी संलग्न कर दी गई है, भेज दी गई, भेजी जा रही है। दूसरा, अध्यक्ष और छः उपाध्यक्ष Dalit वर्ग से संबंधित नहीं है। सब्सक्रिप्शन के बारे में बताया गया कि पांच तरह के सब्सक्रिप्शन हैं। पहला, वैसे व्यक्ति, वैसे वैसा वर्ग जो प्रति वर्ष 25 रुपया चंदा देता है, सब्सक्रिप्शन देता है। दूसरा, प्रति वर्ष 10 या उससे अधिक अदा कर रहे हैं। तीसरा, सी, पाँच रुपये प्रति वर्ष या उससे अधिक अदा कर रहे हैं। फोर्थ, वैसे व्यक्ति जो तीन रुपया इससे अधिक अदा कर रहे हैं। डी, ई, पांचवा, वैसे व्यक्ति जो एक रुपया या इससे अधिक अदा कर रहे हैं। सोचिए संसाधन की कितनी ज़रूरत, एक एक रुपया लोग चंदा करके उसको चला रहे थे। Bahiskrit Hitkarini Sabha जितनी काम कर रही है, और संसाधन की ज़रूरत होती है। संसाधन व्यक्तिगत उपभोग के लिए नहीं, इंस्टीट्यूशन चलाने के लिए, काम को ज़्यादा तेज़ करने के लिए। आज एक हमारे वीडियो में हमारे एक साथी हैं लखनऊ के, आर एल पुष्कर साहब, उन्होंने कहा है कि इस पे कोई अगर शोध करना चाहे तो शोध कराने वाले और शोधार्थी को एक लाख रुपए का सहयोग वो करेंगे।
सोचिए अगर पुष्कर साहब जैसे और साथी हो जाए, बहुत सारे लोग हो जाए, तो कितने सारे हम संस्थान खोल सकते हैं, स्टूडियो बना सकते हैं, मीडिया हाउस खोल सकते हैं, और उसका कितना ज़्यादा चेन रिएक्शन होगा। मैंने उनको लिखा है कि शुक्रिया, अगर मुझे कोई शोधार्थी मिले तो मैं ज़रूर इस काम को आगे बढ़ाऊंगा। यकीन मानिए कि अभी तो मैं एक Video बनाने के लिए चार पाँच घंटे लगते हैं, तीन चार घंटे अमूमन लग, लग जाते हैं। अगर हमारे पास शोधार्थी हो तो मैं उनको बोलूं कि आप स्क्रिप्ट तैयार करके लाइए और एक दिन में मैं पाँच छः वीडियोस बना के डालूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पहुंचे। इसलिए संसाधनों का होना बहुत ज़रूरी होता है। पुष्कर साहब शुक्रिया, जब ज़रूरत होगी तब हम आपको ज़रूर याद करेंगे। बहरहाल आगे वो बताते हैं कि जो मेंबरशिप है वो दो दो सौ के लगभग है, जिसमें से दस एसोसिएट एसोसिएट सदस्य हैं, मेंबर हैं, जिन्होंने दो सौ रुपये कल्याण के लिए सभा को उन्होंने दिया है। यह ठेकेदार वर्ग के हैं और दलित वर्ग के नहीं हैं। ये समझने की बात है। एजेंडा इंपॉर्टेंट होता है। कोई अगर गैर दलित आपके एजेंडे के साथ आपको काम करना चाह रहा है, मदद करना चाह रहा है, तो आपको उनका सहयोग लेना चाहिए। कोई भी वर्ग एक समरूप वर्ग नहीं होता है। जैसे दलित भी जो होंगे, कोई आरएसएस में होंगे, कोई कांग्रेस में होंगे, कोई बीजेपी में होंगे, कोई राजद में होंगे, वैचारिक भिन्नताएं होती हैं। तो एकदम विशुद्ध रूप से कास्ट पे सिर्फ बात करेंगे कि नहीं ऐसे ही लोग मेंबर हम बनाएंगे तो थोड़ा सा उसमें मामला गड़बड़ हो सकता था। जो लोग आपके एजेंडा के साथ हैं वो गैर दलित भी हैं, गैर पिछड़े भी हैं, गैर आदिवासी भी हैं, तो एजेंडा के साथ उनके साथ ज़रूर आगे बढ़ना चाहिए कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत। ये बात ध्यान रखी जानी चाहिए। चौथा जो उन्होंने बताया कि जो पुस्तकालय है वो चार महीने पहले लिया गया है और ये किराए पे लिया गया है। सात रुपये तीस पैसे के आसपास किराया है। एक छोटा सा कमरा है जो बम्बई सुधार न्यास क्लार्क रोड के चौल के दूसरे तल पे स्थित है। यह कमरा बहुत गंदा था, जिसमें एक टूटा हुआ बेंच, एक टूटी हुई बगैर किताब की अलमारी, एक मेज और एक कुर्सी थी। मेज पे पुराने अखबार थे, जीर्ण शीर्ण अवस्था में बिखरे पड़े थे। उसमें उनके पास लगभग चौंसठ पुस्तकें थी जो अधिकांशतः मराठी भाषा में थी। उनमें से कुछ किताबें सदस्यों को जारी की गई थी और कुल दो ट्रंकों में, अन्य दो ट्रंकों में कुल रखी हुई थी, अन्य दो ट्रंकों में रखी हुई थी और वो ट्रंक सोशल सर्विस लीग के थे। सोशल सर्विस लीग ने 200 पुस्तकों का दान दिया था जो लोहे के दो ट्रंक में रखी हुई हैं। प्रत्येक ट्रंक में सौ सौ किताबें हैं। जो लाइब्रेरी की जो ज़्यादातर पुस्तकें हैं वो सामाजिक और धार्मिक विषयों से संबंधित हैं, लेकिन कुछ किताबें वो राजनीतिक विषयों से भी, ख़ास तौर से स्वराज से संबंधित हैं और जो मराठी में हैं।
Dalit डिप्रेस क्लासेस के लगभग 10 से 12 सदस्य पुस्तकालय में अमूमन रोज आते हैं। यह सभी वर्गों के लिए खुला है, लेकिन ऐसे जगहों पे सामान्यतः जनरल कैटेगरी के लोग, जो सवर्ण लोग हैं, वो नहीं आते हैं। संक्षेप में, यदि कोई बाहरी व्यक्ति पुस्तकालय में आए तो उसे यह पता नहीं चलेगा कि यह कक्ष या कमरा पुस्तकालय के लिए बनाया गया है, जब तक कि उसे बताया न जाए। पांचवा पॉइंट उन्होंने कहा कि यहाँ पे और किसी काम का कामकाज नहीं होता है लाइब्रेरी पढ़ने पढ़ाने के अलावे। और Bahiskrit Hitkarini सभा का पंजीकरण 1 अप्रैल 1926 को किया गया था। इसके बाद पुलिस कमिश्नर सीआईडी को ये भेजा गया। पुलिस कमिश्नर का रिपोर्ट है, वही सब बातें उसमें रिपीट की गई हैं। और पुलिस कमिश्नर ने लिखा कि सदस्यता लगभग 200 है, जिसमें से 10 को छोड़कर सभी ई वर्ग के हैं। ई वर्ग मतलब एक रुपया प्रति वर्ष देने वाले, एक रुपया इससे थोड़ा ज़्यादा देने वाले लोग हैं। कथित रूप से एक पुस्तकालय का कमरा है जो क्लार्क रोड में एक सुधार न्यास के दूसरे तल पर स्थित है। अधिकांश पुस्तकों की आपूर्ति सोशल सर्विस लीग द्वारा की जाती है। कुछ अखबारें भी दी जाती हैं और रोज़मर्रा रोज़ अमूमन 10 से 12 व्यक्ति वहाँ पे होते हैं। सभी के लिए खुला है, लेकिन यहाँ Dalit वर्ग के लोग ही आते हैं। सभा में किसी अन्य तरह की और कोई गतिविधि नहीं हो रही है। जो आखिरी इम्पॉर्टेंट जो पुलिस कमिश्नर का रिपोर्ट है वो इम्पॉर्टेंट है कि हालांकि इस सभा पे किसी तरह का आरोप नहीं है, फिर भी इसे रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशन होने का दावा यह सभा नहीं कर सकती है। लेकिन कोई अन्य संस्था Dalit वर्गों का प्रतिनिधित्व करने के लिए इससे बेहतर नहीं है। इसलिए Dalit वर्गों से संबंधित किसी भी विषय पर अगर ज़रूरत पड़े तो इस संस्था से राय ली जा सकती है। जहाँ तक चौथा पॉइंट, जहाँ तक पदाधिकारियों का प्रश्न है, मैनेजिंग कमेटी प्रबंध परिषद के सभी सदस्य Dalit वर्गों के हैं। ये पुलिस कमिश्नर का रिपोर्ट है। साथियों, इंस्टीट्यूशन हमारे लोग, हमारे नेताओं ने संस्थाओं का मतलब नहीं समझा है। हम समझते हैं कि सिर्फ एमएलए एमपी बन जाना और सिर्फ पार्लियामेंट पे आप आ जाएंगे तो सारी समस्याओं का समाधान होगा। नहीं, नहीं हो सकता है। अगर कोई Dalit प्राइम मिनिस्टर भी बन सकता है तब भी वो समस्या का समाधान नहीं कर सकता है। अभी राष्ट्रपति Dalit हैं, पहले भी राष्ट्रपति Dalit थे, सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस Dalit रह चुके हैं, तो क्या दलितों पे होने वाले अत्याचार, समस्याएं समाप्त हो गई? नहीं हुई। कि इसको ऐसे एग्जाम्पल के द्वारा समझाता हूँ कि मान लीजिए कि आप बिजनेस करते हैं और आपको हिसाब किताब देखना है तो आपको चार्टर्ड अकाउंट अकाउंटेंट चाहिए।
आपको मान लीजिए आप प्राइम मिनिस्टर, आपको दस वाइस चांसलर बना, बनाने हैं, तो दस वाइस चांसलर बनाने के लिए दस प्रोफेसर होने चाहिए। प्रोफेसर कहाँ से आएंगे? ये आएंगे शिक्षण संस्थानों से आएंगे। ये अकारण नहीं है कि डॉक्टर Ambedkar ने दर्जनों संस्थाएं खोली, स्कूल खोले, मैनेजमेंट कॉलेज खोले, लॉ कॉलेज खोले, विश्वविद्यालय खोले। ये क्यों खोले? क्योंकि ये संस्थान ही जो है ये परमानेंट होता है, बाकी सरकारें आती जाती हैं। तो इसलिए संस्थान आपको लीडर्स प्रोवाइड, इंटेलेक्चुअल प्रोवाइड करेंगे। आप ये एक बात बताइए, इस देश में आप ढूंढ के देखिए, हज़ारों सैकड़ों एम एल एज हैं, एम पीज़ हैं, मिनिस्टर्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, पांच इतिहासकार Dalit Bahujan वर्ग ढूंढ कर बताइए मुझे, प्रोफेशनल हिस्टोरियन नहीं है। तो जब जिस समाज का इतिहासकार नहीं होगा, डॉक्टर Ambedkar कहते थे वो समाज गुलाम होगा। तो जो इंटेलेक्चुअल जो समाज नहीं पैदा करेगा, ऑनेस्ट इंटेलेक्चुअल, वो समाज की मुक्ति संभव नहीं है। और इंटेलेक्चुअल पैदा करने के लिए आपके पास संस्थानों का होना बहुत ज़रूरी है। संस्थान नहीं होंगे, जैसे पुष्कर साहब ने कहा, मान लीजिए कि हमारे पास एक बड़ा वर्ग है जो कि आर्थिक रूप से सहयोग कर सकता है। मैं नौकरी पेशा व्यक्ति हूँ, मेरे पास आर्थिक संसाधन उस तरह से नहीं है, जितने हैं वो सब खर्च करता रहता हूँ। तो ऐसे अगर सैकड़ों हज़ारों लोग हो जाए, अगर एक हज़ार लोग दो दो लाख रुपए इकट्ठे करें तो आप कोलंबिया यूनिवर्सिटी के टक्कर का यहाँ पे यूनिवर्सिटी खोल सकते हैं, ऑक्सफोर्ड यहाँ खोल सकते हैं, हज़ारों करोड़ रुपया इकट्ठा कर सकते हैं। पता नहीं कितने वो संस्थान कितने सैकड़ों लीडर्स प्रोड्यूस करेंगे, इकोनॉमिस्ट प्रोड्यूस करेंगे, जर्नलिस्ट प्रोड्यूस करेंगे, तमाम। अगर आप कहते हैं कि ब्राह्मणवाद का कब्जा है इस देश पर, तो ब्राह्मणवाद सत्ता कोई भी रहा हो, उन्होंने मंदिर के द्वारा अपने सिस्टम को आगे बढ़ाया है पीढ़ी दर पीढ़ी हज़ारों साल से, चाहे वो अंग्रेज़ रहे हों, चाहे वो मुस्लिम शासक रहे हों, चाहे कोई भी रहे हों। जो ब्राह्मणवाद है वो मंदिर के द्वारा, उनके इंस्टीट्यूशंस थे, वहाँ पे उन्होंने पढ़ना लिखना सिखाया, संगीत सिखलाया, सब कुछ सिखलाया। तो इसलिए संस्थाओं के रोल को समझिए। दूसरा, बौद्ध मठ है। डॉक्टर Ambedkar ने कहा था कि बौद्ध मठ इनको जो है बुद्धिस्टों को स्कूल कॉलेज खोलने चाहिए। क्या खुला? चूँकि इस तरह की गतिविधि इन्होंने नहीं की, इसलिए ब्राह्मणवाद पुनर्जीवित होता है, बार बार री इन्वेंट करता है अपने आप को। ये सीखिए, ब्राह्मण और ब्राह्मणवाद को सिर्फ गाली मत दीजिए, उसको खाली सीखिए उससे ये कैसे समय और काल और परिस्थितियों के हिसाब से वो री इन्वेंट करता है अपने आप को। और री इन्वेंट इसलिए करता है कि उसके पास संस्थान है, इंस्टीट्यूशन है। तो इंस्टीट्यूशन बनाने पे जोर दीजिए साथियों। मिलता हूँ बहुत जल्दी अगले प्रोग्राम में, फिर आपसे मिलूंगा और डिप्रेस क्लास इंस्टीट्यूट में मैं बात करूंगा। डॉक्टर Ambedkar ने पॉलिटिकल लीडर बनाने के लिए इंस्टीट्यूट खोलने की भी बात की थी, वो भी आपके सामने रखूँगा। शुक्रिया साथियों, ज़्यादा से ज़्यादा सुनिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच पहुंचाइए। समय कम है, मटेरियल बहुत ज़्यादा है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाना है। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, समीक्षा कीजिए और जो मैं बात कहता हूं उसको क्रॉस एग्जामिन भी कीजिए। शुक्रिया साथियों, जय भीम। और आप, आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लोगों के पास ये बातें जानी चाहिए। शुक्रिया साथियों, जय भीम।